Hi everyone, this is Pawan Sharma. Last video में हमने निफ्टी को, बैंक निफ्टी को, बाकी स्टॉक्स को टेक्निकली एनालाइज किया, चार्ट वाइज एनालाइज किया। बीएसई को जो बेसिकली हब है स्मॉल कैप का, इंडेक्स जिसमें मैक्सिमम लार्ज कैप आपने है निफ्टी, बैंक निफ्टी को, बैंक निफ्टी तो स्टीप में खड़ा है। और एक और चीज़ क्या था, हो सकता है आप मिस कर गए उस पार्ट को, because ये चीज़ हम लास्ट में याद आया तो मैं इसको दोबारा कवर कर देता हूँ। यहाँ पर अगर आरएसआई को चेक करेंगे आप तो आरएसआई में नोटिस करें यहाँ पर इधर इधर मूवमेंट, इधर की मूवमेंट चेक कीजिएगा। जब भी आरएसआई ने इस लेवल पे आया उसके बाद क्या करेक्शन आया, करेक्शन का लेवल देखिएगा, ऐसा नहीं कि मैं ऐसी हवा में बोल रहा हूँ। देखिएगा one two three four five six, इस चार्ट पे छह बार ऐसा हुआ है जहां पर आरएसआई काफी अच्छी ऊपर जा चुकी है और उसके बाद क्या फॉल आया, मैं चार्ट से हट जाता हूं, ये डेली चार्ट है। तो क्यों ऐसा लग रहा है कि आपको यहां से और ऊपर जाना चाहिए? चलो थोड़ा सा और ऊपर चला जाएगा। जैसे मैंने कहा कि इस करेक्शन के बाद में, जैसे कल लास्ट डाउ जोन थर्टी ने 400 पॉइंट प्लस का क्लोजिंग दिया है, तो उसके बेसिस पर थोड़ी करेक्शन आएगी, तो 18200 से लेके 250 300 तक निफ्टी फिर से राइज कर सकती है। ठीक है, क्या होता है, ये मेरे पास एक बॉल है तो इसको मार्केट मान लीजिएगा। अगर बॉल को मैं यहाँ से ड्रॉप करता हूँ तो नोटिस करें बॉल बाउंस किया, लेकिन अगर मैं यहीं से ड्रॉप करूंगा तो शायद मुझे बाउंस मिलेगा नहीं कि मेरे हाथ में नहीं आया, इसका मतलब वहीं से नीचे चला गया। Everybody knows it. तो मार्केट जब इतनी ऊपर चली जाती है, यहाँ से कहाँ से, यहाँ से जब इतनी ऊपर चली जाती है या इधर से चली जाती है, तो उसका फॉल भी उसी के अकॉर्डिंगली होगा। ठीक है, अब ये हो गया पार्ट वन। उसके अलावा स्टीप राइज जिसको आपने बैंक निफ्टी में दिया पार्ट टू। अब यहाँ पर एक चीज मैं और नोटिस करेंगे आप, आ, उसके लिए मैं लेकर आता हूँ डॉलर इंडेक्स को। अब ये अचानक डॉलर इंडेक्स कहाँ से आ गया? Because यही हमारी अगली मूवमेंट को डिफाइन करेगा। कैसे देखिएगा, यहां से ये वाला इधर से, अब ये ऊपर होता है, अब ये इधर देखिएगा, इस टाइम नीचे खड़ा है। अब इसका मतलब क्या है कि यहां से डॉलर इंडेक्स ऊपर जा सकता है, और डॉलर इंडेक्स अगर ऊपर जाएगा तो हमारे पास क्या पॉसिबिलिटी है? पॉसिबिलिटी है दैट यहां से ऊपर जाएगा तो ये इनवर्स है। इनवर्स का मतलब निफ्टी से बिल्कुल इनवर्स है। निफ्टी नीचे गिरेगा तो डॉलर इंडेक्स ऊपर भागेगा। और क्योंकि यहां पर आपको देखेंगे इसमें जो सबसे जरूरी चीज देखने के लिए है वो है स्वीडिश फ्रैंक। ये आपका इसको चेक करेंगे क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन पाउंड और आ, हमारे पास डॉलर, इन सब का कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ दिख रही है, बट इसमें काफ़ी अच्छी करेक्शन आपको देखने को मिलेगी। बढ़िया वाली मूवमेंट आपको जो है नीचे की तरफ अच्छा खासा एक करेक्शन मोड में आएगा और ये पूरे पूरे इंडेक्स को क्या करेगी, भगा देगी। और अगर जब इंडेक्स भागेगा, आप देख भी रहे हैं यहाँ से जितनी बार भी नीचे आया इंडेक्स, यहाँ से देखिए, यहाँ से फिर भाग गया, यहाँ पे देखिएगा फिर भाग गया, यहाँ इधर देखेगा फिर भाग गया, इन नीचे देखेगा यहाँ से फिर भाग गया। तो जब भी इंडेक्स ऊपर जाता है निफ्टी के ऊपर प्रेशर आता है। तो यहाँ भी आपको चेक करने को मिलेगा दैट ये वाला पार्ट आपको बहुत हेल्प करेगा। उसके अलावा अगर आप चेक करते हैं डॉलर इंडेक्स पे आपके पास में आ गई। चलिए बात करते हैं डॉलर इंडेक्स से कुछ कंपोनेंट्स के बारे में, जहां पर मैंने आपसे कहा था ना अभी कि डॉलर इंडेक्स छः करेंसीज का बना हुआ है, तो किस करेंसी के सबसे ज़्यादा सेलिंग होने की चांस नज़र आ रहे हैं, वो जैसे अभी हम डिस्कस किया था स्विस फ्रैंक चार्ट। तो यहाँ पर आप चेक करेंगे स्विस फ्रैंक चार्ट का, अगर हम इसका चार्ट देखते हैं तो ये ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स खुला है, तो इसमें नोटिस करेंगे यहाँ पर आते हैं and if you look at here, this is for, let's keep it for five years, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ से शुरू हुआ, एक फॉल आया, राइज किया, ट्राई किया होल्ड करने का, वंस अगेन एंड नाउ ये अपने सपोर्ट लेवल पे है, और अगर ये यहाँ से नीचे गिर गया तो पूरे पूरे डॉलर इंडेक्स को साथ लेके जाएगा ऊपर की तरफ, और यहाँ पर अगर वो ऊपर गया तो हमारा निफ्टी का नेगेटिव होना बहुत क्लियर नज़र आ रहा है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं, और उसके अलावा आप जानते हैं सेंटिमेंट्स भी, जिसमें हम मार्केट मूड इंडेक्स की बात कर रहे थे। तो मार्केट मूड इंडेक्स में अगर जाते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे, जैसे आप पहले भी देखते हैं टिकर टेप में, यहाँ पर चेक करेंगे इधर, और यहाँ पर आपको मार्केट मूड इंडेक्स दिखाई देगा। थोड़ा सा ईज आउट हुआ है, अभी भी 82 है, तो 88 से 82 तक तो आ चुका है विच इज़, और आपने देखा कि कल का अच्छा खासा हमें आ, सेल देखने को मिला। ये जब तक यहाँ नहीं आएगा, एटलीस्ट यहाँ तक नहीं आएगा या फिर यहाँ तक ना आए, तब तक बाइंग शुरू नहीं होगी। और अब ये राइट टाइम है जहाँ कि आपको करना क्या है, आपको स्मॉल कैप में बाय करना शुरू कर देना चाहिए। स्मॉल कैप में, स्मॉल कैप वो इंडेक्स रहेगा, उसके लिए आप क्या करेंगे, बीएसई का ध्यान रखेंगे और सारे के सारे फैक्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। और गाइस अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाइएगा वीडियो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, फिर वीडियो में आगे बढ़िएगा। ऐसा करके आप हमें बहुत सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे ये वाला पार्ट, ये चीज़ें आपको अभी इसके साथ में आप निफ्टी ऐड कर लीजिएगा, बैंक निफ्टी ऐड कर लीजिएगा। और अभी जैसे मैंने कहा था कि मेरा आउटलुक, ये माई आउटलुक है, मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसको फॉलो करें, my outlook is still bearish. और <laughs> ये काफ़ी सारी जो है नेगेटिव कमेंट्स भी साथ लेके आएगा, बट देखिए जैसा है वैसा है। अच्छी बातें के लिए तो आपको पूरा पूरा इंटरनेट भरा हुआ है, जो आपको टारगेट बता रहे हैं 19,000 का, 19,500 का और 20,000 का। और इसमें अगर बैंक निफ्टी में कहें तो लाइफ टाइम हाई बोला जा रहा है कि 50,000 को क्रॉस करेगा।
अभी नहीं करेगा, ये मेरा आउटलुक है और सारे के सारे फैक्टर्स मैंने आपको बता दिए। मैं ऐसे ही आपको मार्केट को एनालाइज करता हूँ और इसीलिए 12 साल से मार्केट में स्टे कर रहे हुए। Otherwise nine month is more than enough. आपको बता दूं नाइन मंथ्स में मैक्सिमम ट्रेडर साफ हो जाते हैं, वो कभी मार्केट में नहीं आते। बारह साल की जर्नी यही सीखा है, तो वही चीज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो अगर आपको लगता है that you would be the same say this boat, तो आप क्या कीजिएगा, अभी uh, आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम पे एक अच्छा वाला और उसके नीचे एक पेज टेलीग्राम का लिंक भी है, उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। इन दोनों के अंदर आपको बढ़िया वाली इंफॉर्मेशन मिलेगी। जैसे ही मार्केट हमसे कहती है दैट ये राइट टाइम है, अब आप मार्केट में एंटर कर सकते हैं पुट साइड की तरफ। अभी एंट्री नहीं आया है, मैं ये नहीं कह रहा कि मार्केट मंडे खुलते ही धड़ करके आप सारे ट्रेड्स ले लें, नहीं, एक बार उसको ऊपर जाने दीजिए। कल मार्केट गैप अप ओपन होने की उम्मीद है, या एक बार पुश मारेंगे एटीन टू हंड्रेड को ब्रेक मारेगी, उसके बाद में जब नीचे गिरेगी ना, आंख बंद करके छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के, स्टॉप लॉस रहना चाहिए, छोटा स्टॉप लॉस लगा के हम लेंगे पुट, और उसके बाद में जो बढ़िया वाली हमारे लिए जो एंट्री मिलेगी, ये मंडे की हो सकता है, अगले मंडे भी हो सकता है। हो सकता है मार्केट अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करे, जल्दी नहीं करनी, लेकिन जब एंट्री आएगी तब मत हेजिटेट कीजिएगा एंटर करने में, रिस्क लेना पड़ेगा। ये नहीं है कि आप ये सोचें अरे यार जीरो लॉस स्ट्रेटजी वाला कॉन्सेप्ट लें, ऐसा कुछ नहीं होता। तो जीरो लॉस कुछ नहीं है, रिस्क लेना पड़ेगा। रिस्क लेंगे तो बड़े रिटर्न भी आएंगे। छोटा अपना जो है लॉस रखिएगा, बड़े टारगेट रखिएगा, बढ़िया प्रॉफिट होगा। तो guys this is what I think that the final correction is about to come. उसके बाद आप कॉल बाय कीजिए, जिस स्टॉक में एंटर करेंगे वो स्टॉक आपका राइज करेगा, बढ़िया फंडामेंटल स्टॉक में फिर एंटर करेंगे और फिर दोबारा पैसा बनाएंगे, इस बार फॉल में फिर राइज में। तो ये रहेगा हमारा कमिंग वीक से लेकर दस दिन का outlook bearish, and once the entry will be there I will provide you all the necessary information through my Telegram, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। And that's all for guys, I will see you in next video. Have a nice day, take care, bye bye.